नमस्कार, Renuka Rani Singh Mahadev चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज मैं महान ज्ञानी एवं आध्यात्मिक चिकित्सक अष्टावक्रा की कहानी लेकर उपस्थित हुई हूँ। महान ज्ञानी एवं आध्यात्मिक चिकित्सक अष्टावक्रा ने राजा जनक से कहा, हे राजन, हम आपके हृदय एवं नाभि की शल्य चिकित्सा करके अंदर संग्रहित समस्त दोषों एवं विकारों को बाहर कर देंगे। हम आपको भाव एवं विचारों से पवित्र एवं उन्नत कर देंगे। आप इस क्षेत्र के सभी विकारों से मुक्त हो जाएँगे, ऐसा हमारा दृढ़ विश्वास है। यही दो क्षेत्र तो हैं जो मनुष्य को विकार मुक्त या विकार युक्त बनाते हैं। अष्टावक्रा की इन बातों को सुनकर राजा जनक अत्यंत हर्षित हुए। उनके हृदय में प्रसन्नता के रंग उभरने लगे एवं मन में अनेक शुभ एवं मंगलमय विचार उठने लगे। राजा भली भांति जानते थे कि अष्टावक्रा एक कुशल आध्यात्मिक चिकित्सक हैं। उनका मन प्रकाशित है, इसलिए वहाँ से ज्ञान की अविरल धारा बहती रहती है। एक बार आध्यात्मिक चिकित्सा के संदर्भ में अष्टावक्रा ने कहा था, ज्ञान का संबंध शास्त्रों के अध्ययन, अध्यापन से संबंधित नहीं होता है, बल्कि इसका सहज संबंध होता है मन से। मन जितना निर्भार एवं सरल होता है, ज्ञान की सीमा उतनी ही गहरी एवं व्याप्त होती है। अष्टावक्रा महान ज्ञानी थे, परंतु उनका शरीर आठ स्थान से टेढ़ा था। आठ स्थान से टेढ़ा होने के कारण वे शारीरिक रूप से कुरूप लगते और अश्य थे, परंतु उनके भाव एवं विचार अत्यंत पावन एवं श्रेष्ठ थे। एक बार अष्टावक्रा ने कहा, जनक, आपका मन इस ऊहापोह से ग्रसित है कि आखिर मेरी देह की यह स्थिति क्यों है। आप इसकी वास्तविकता से परिचित तो होना चाहते हैं, परंतु संकोच की वजह से पूछ नहीं पा रहे हैं। मैं बताता हूँ। मैं जब अपनी माता के गर्भ में था, प्रभु की कृपा से मुझे चारों वेदों का ज्ञान अनायास प्राप्त हो गया। अनायास ही मेरा मन ज्ञान के आलोक से आलोकित हो उठा और जीवन, प्रकृति एवं ईश्वर के बीच के संबंधों का सुमधुर स्वर मेरे अंदर झंकृत होने लगा। मैं जिसकी कल्पना करता, उसका वास्तविक स्वरूप वहीं प्रकट हो जाता था। एक दिन मेरे पिता वेद मंत्रों का पाठ कर रहे थे और मेरी माता वहीं पास में बैठी उसे सुन रही थी।
पिताजी वेद मंत्रों का पाठ लगातार गलत एवं त्रुटिपूर्ण ढंग से करते जा रहे थे। मुझसे रहा नहीं गया और मैंने गर्भ से ही पिताजी को टोक दिया और सही उच्चारण की विधि बता दी। माँ के सामने पिता को मेरी बातें अच्छी नहीं लगीं। उनके अहंकार को चोट लगी और वे मुझ पर क्रोधित हो उठे। अष्टावक्र आगे बोले, राजन, क्रोधावस्था में विवेक का नाश हो जाता है, उचित एवं अनुचित का भेद समाप्त हो जाता है और इस अवस्था में मेरे पिताजी ने मुझे अभिशाप देते हुए कहा, अपने को बड़ा ज्ञानी एवं विद्वान समझने वाले अजन्मे शिशु का इतना साहस कि मुझे वेद पाठ के बारे में समझाए, जा तू शरीर से आठ जगह से टेढ़ा हो जाए। हे राजन, पिताजी का अभिशाप सच प्रमाणित हुआ और मेरे जन्म के साथ मेरी देह आठ स्थान से टेढ़ी मेढ़ी हो गई। जन्म के पश्चात उन्होंने मेरा नाम अष्टावक्र रखा। यही मेरी कहानी है जिसे आप जानने के लिए उत्सुक थे। राजा जनक अष्टावक्र का साथ एवं सानिध्य पाकर पुलकित एवं प्रसन्न रहते थे। अब उन्होंने अष्टावक्र से पूछा, हे ऋषिवर, आध्यात्मिक चिकित्सा के अर्थ एवं मर्म के बारे में प्रकाश डालने की कृपा करें, जिसके माध्यम से आप मेरी शल्य चिकित्सा करने वाले हैं। ऋषि अष्टावक्र ने कहा, राजन, आध्यात्मिक चिकित्सा बोध निदान एवं विज्ञान का पूर्ण तंत्र है। इसमें जीवन की दृश्य अदृश्य संरचना का संपूर्ण बोध है। बोध का तात्पर्य किसी भी समस्या की गहरी जानकारी के साथ उसके समाधान से भी सुपरिचित होना। अगर जटिल संस्कार की वजह से किसी रोग का बोध होता है तो उसके समाधान के स्वर भी वही निहित होते हैं। बोध होना एक बड़ी विरल एवं दुर्लभ घटना है। आध्यात्मिक चिकित्सा के लिए बोध का होना प्रथम शर्त है। बोध होना तो निदान भी मिल जाएगा। ऋषि अष्टावक्र आगे बोलते हैं, आध्यात्मिक चिकित्सा में जीवन के दैहिक, दैविक एवं आध्यात्मिक रोगों के निदान की सूक्ष्म विधियों का समग्र ज्ञान है। निदान को कारण कहा जाता है। रोग है तो इसका कारण भी होगा। यदि रोगों के कारणों को समुचित जानकारी हो जाए तो रोगों के निराकरण की आधी यात्रा तो समाप्त हो जाती है। इसलिए निदान का होना आवश्यक है। इतना ही नहीं, इसमें इन सभी रोगों के सार्थक समाधान का प्रायोगिक विज्ञान भी समाविष्ट है। राजा जनक की उत्सुकता एवं जिज्ञासा बढ़ती जा रही थी। उनके अंतर्मन में अनेकों प्रश्न आकर आकार ले रहे थे। कुछ प्रश्नों का उत्तर तो अंदर में प्रकाशित हो उठता था, परंतु जिनका समाधान नहीं मिल पा रहा था, उन्हें क्रमशः ऋषिवर के सामने प्रस्तुत करते जा रहे थे। इसी क्रम में राजा जनक ने एक प्रश्न किया, हे ऋषिवर, सफल चिकित्सा के लिए किस चीज़ की आवश्यकता पड़ती है? इसके प्रत्युत्तर में ऋषिवर के शब्द गुंजायमान हुए और उन्होंने कहा, राजन, सफल चिकित्सा के लिए जीवन का समग्र बोध आवश्यक है। जीवन मात्र देह नहीं है, इसमें इंद्रिय, प्राण, मन, चित्त, बुद्धि, अहम एवं अंतरात्मा की अन्य अदृश्य कड़ियाँ भी हैं। रोग के सही निदान के लिए इनका पारदर्शी ज्ञान होना चाहिए, तभी समाधान का विज्ञान कारगर होता है। यह इतना आसान, सरल एवं सहज नहीं होता है। रोगी के रोग निवारण के लिए अपने तप के एक अंश का अनुदान भी देना पड़ता है। ऋषिवर ने इसे और भी स्पष्ट करते हुए कहा, अध्यात्म विद्या के मर्मज्ञ ही इस चिकित्सा को संपन्न करने की क्षमता रखते हैं। दरअसल अध्यात्म विद्या अस्तित्व के समग्र बोध का विज्ञान है। जो उसमें निष्णात है, उनकी दृष्टि पारदर्शी होती है। वे व्यक्तित्व की सूक्ष्मताओं, गहनताओं व गुह्यताओं को समझने में सक्षम होते हैं। उनके लिए किसी के अंदर में प्रविष्ट होना, उसकी समस्याओं को जान लेना बेहद आसान होता है। वे औरों को उसी तरह से देखने में समर्थ होते हैं जैसे हम किसी शीशे की अलमारी में बंद सामान को देखते हैं। कुछ इसी तरह से आध्यात्मिक चिकित्सक को अपने रोगी के रहस्य नजर आते हैं। उसके लिए जितना प्रत्यक्ष व्यवहार होता है, उतने ही प्रत्यक्ष संस्कार होते हैं। वह जितनी आसानी से वर्तमान जीवन को जान सकता है, उतनी आसानी से पूर्व जन्मों को भी निहार सकता है। राजा जनक की जिज्ञासा ने फिर प्रश्नों का आकार लिया और उन्होंने पूछा, हे ऋषिवर, हमारे जीवन में विकार एवं विकृति आखिर पनपती ही क्यों है? इसके जवाब में ऋषि ने कहा, हे राजन, अधिकतर समस्याएँ विकृति एवं विकार आध्यात्मिक जीवन दृष्टि के अभाव में पनपते हैं। यदि पीड़ित व्यक्ति की जीवन दृष्टि सुधर दी जाए तो समस्या का समाधान हो जाता है। इस क्रम में एक बात महत्वपूर्ण है, वह यह कि जो पीड़ित व्यक्ति होता है उसकी सोच विचार को सही दिशा देना भी आसान काम नहीं है, क्योंकि निरंतर पीड़ा सहते रहने के कारण उसमें संकल्प, साहस चूक जाते हैं। ऐसी अवस्था में उसे अतिरिक्त ऊर्जा के अनुदान की आवश्यकता पड़ती है। ऐसा होने पर ही वह अपने बिखरे जीवन को फिर से संवारता पाता है। इसीलिए हे राजन, आध्यात्मिक चिकित्सा को मानवीय चेतना का मर्मज्ञ होने के साथ आध्यात्मिक ऊर्जा का अजस्र स्रोत भी होना चाहिए। उसकी बौद्धिक पारदर्शिता, भाव प्रवणता एवं अंतरात्मा में उफनते आध्यात्मिक शक्ति के महासागर ही उसे सफल आध्यात्मिक चिकित्सक बनाते हैं। राजा जनक आध्यात्मिक चिकित्सा के सिद्धांतों की थाह पा चुके थे। ऋषिवर ने उनकी जिज्ञासा को शांत कर दिया था, परंतु जिज्ञासु प्रवृत्ति होने के कारण राजा की नई नई जिज्ञासा पनपती थी। जनक ने पूछा, हे ऋषिवर, आप यह बताने की कृपा करें कि नाभि एवं हृदय की समस्याएँ कब और कैसे प्रकट होती हैं? ऋषि मुस्कुराए और कहा, हे राजन, अब आप मूल मर्म पर पहुँच चुके हैं। हम इसे भी स्पष्ट किए देते हैं, क्योंकि हमें आपके इन्हीं दो क्षेत्रों पर कार्य करना है, इसीलिए इसकी भी जानकारी दे देते हैं। हृदय भाव का क्षेत्र है और नाभि विचारों का। भाव अनुभव का विषय है, जिसे हम नित्य अनुभव करते हैं। सुख एवं दुख के रूप में और विचार चिंतन का विषय है, जिसमें बौद्धिक समझ, सोच विचार, निर्णय क्षमता, स्मृतियाँ, इंद्रियजन्य ज्ञान आदि आते हैं। विचार हमारे नाभि क्षेत्र को प्रभावित करते हैं तो भाव हृदय क्षेत्र को। ऋषिवर ने आगे कहा, शुभ एवं श्रेष्ठ विचार नाभि क्षेत्र को स्वस्थ होने का परिचय देते हैं। अशुभ एवं नकारात्मक विचार इस क्षेत्र में विकार पैदा करते हैं। विकृत नाभि चक्र अनेक रोगों को जन्म देता है। पेट संबंधी सारे रोग इसी कारण उत्पन्न होते हैं। इसलिए इन रोगों को दूर करने के लिए प्रथम उपाय तो यह है कि अपने विचार एवं चिंतन प्रणाली को स्वस्थ, श्रेष्ठ एवं सकारात्मक रखा जाए। इस क्षेत्र के क्रियाशील होने से व्यक्ति की कल्पना क्षमता, चिंतन एवं रचनात्मक क्षमता, स्मृति, निर्णय क्षमता में भारी अभिवृद्धि होती है। इस क्षेत्र से अनेक सृजनकारी शक्तियाँ संबंधित होती हैं। राजा जनक ने कहा, हे ऋषिवर, भाव क्षेत्र के संबंध में भी प्रकाश डालें। ऋषिवर ने कहा, भाव क्षेत्र हमारे जीवन का मुख्य केंद्र है। इससे हमारा अस्तित्व जुड़ा होता है।
इस क्षेत्र के स्वस्थ होने का प्रमाण है हमारी भावना एवं संवेदना का विस्तार होना। इससे हमारी एहसास करने की क्षमता जागृत हो जाती है। इस क्षेत्र से सुख दुख एवं आनंद का प्रवाह निःसृत होता रहता है। यही प्रेम का स्थान है। इस क्षेत्र में विकृति आने से हमारे अंदर दूषित भाव एवं कलुषित अनुभव का कसैला विष पैदा होने लगता है। इससे सर्वप्रथम हमारे संबंध, नाते, रिश्ते प्रभावित होते हैं। व्यक्तिगत रूप से हम अतृप्त के दावानल में दहकते रहते हैं। इस क्षेत्र की विकृति समस्त मनोरोगों, भव रोगों को जन्म देती है। जितने भी मनोरोग हैं, सभी इसी क्षेत्र की विकृति एवं विकार के कारण उत्पन्न होते हैं। ऋषि अष्टावक्र ने कहा, हे राजन, नाभि और हृदय क्षेत्र के विकारों से व्यक्तित्व रुग्ण एवं बीमारी से ग्रस्त हो जाता है, परंतु इनके स्वस्थ होने से व्यक्तित्व में आकर्षण, निखार एवं विकास की सभी संभावनाएँ बढ़ जाती हैं। हृदय क्षेत्र के विकसित होने से मनुष्य सूक्ष्म लोकों से देवलोक की ओर गमन कर सकता है। वह देवलोक से संपर्क सूत्र विकसित कर सकता है। स्थूल रूप में भावनाएँ स्थिर, शांत एवं समुन्नत होती हैं। इसीलिए हे राजन, मैं आपके हृदय एवं नाभि क्षेत्र की शल्य चिकित्सा करके आपके अंदर के सभी संस्कारों को काट कर फेंक दूँगा और आपके व्यक्तित्व को परिष्कृत, स्वच्छ एवं निर्मल बना दूँगा। इतना कहकर ऋषि अष्टावक्र अपने स्थान से उठे एवं खड़ाऊं पहनकर अपने आवास की ओर प्रस्थान कर गए। दूर तक उनकी खड़ाऊं की खटखट की आवाज़ आती रही। राजा जनक उनके विनम्र भाव से उनको हृदय से नमन कर रहे थे। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। जय हिंद, जय भारत।